आज हम आपके लिए एक नए recipe लेकर आए हैं चाट बनाने की, और इसमें हम आपको बताएंगे भी कि कैसे एक बहुत ही आसान तरीके से अपने घर में लॉकडाउन में आप चाट बना सकते हैं। कुछ इस तरह बहुत ही आसान है। आपको पूरे शुरू से लेके अंत तक पूरे वीडियो अच्छे से बताऊंगा। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग काबुली चना लेंगे, आटा लेंगे और ये दोनों का इस्तेमाल हम क्या करेंगे वो सारा वीडियो आपको बताएंगे। तो मेरे चैनल पे बने रहिएगा और लाइक बटन प्रेस करके मेरा हौसला बनाए रखिएगा। ये देखिए, चना हमने पाँच से छः घंटे तक भिगोने के लिए छोड़ दिया था। भिगोने के बाद ये पता चल जाएगा आपको कि ये अब बॉईल करने लायक हो गया है। तो हम लोग क्या करेंगे, कुकर में आलू लेंगे और वो चने जो भिगोए हुए थे वो भी डाल देंगे और आलू को कुछ इस तरह से हम लोग करेंगे ताकि ये अच्छे से सीन जाए, मतलब बॉईल अच्छे से हो जाए उसमें और ये टेस्टी बन सके। और ये आलू इसलिए दोस्तों डालते हैं ताकि इसकी recipe ज़बरदस्त एकदम बन सके। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा लगेगा। इसमें हल्दी डालेंगे ताकि इसमें वो कलर जो बोलते हैं ना वो आ सके। That's it. इसके बाद हम इसको एक बार मिला देंगे अच्छे से। इसमें नमक भी हमने डाला था दो से तीन चम्मच, ताकि इसमें नमक का भी टेस्ट आ सके, बहुत ही अच्छा बनेगा। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे कि अब पापड़ के लिए इसमें अजवाइन और मंगरेल और सोया रिफाइन जो होता है वो डालेंगे। सबसे पहले हम लोग इसको रिफाइन उतना ही डालेंगे जो हाथ में आसानी से देखिए कुछ इस तरह हो सके। तो आप समझ जाइए कि बहुत ही अच्छा ये recipe बन गया है। ये देखिए मेरे चने हैं, बहुत ही अच्छे लग रहे हैं देखने में, खाने में भी बहुत अच्छे लगे हैं, केवल देखने में ही नहीं। तो ये आप जो देख रहे हैं ये मेरा आटा गुथा हुआ तैयार हो गया है। इसको ढक के कुछ देर रख देंगे और हम क्या करेंगे कि इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे ताकि इसके जो पापड़ बनाएंगे उसको बेलने में आराम रहेगा। पापड़ तो बहुत सुना होगा दोस्तों, लेकिन कुछ इस तरह का पापड़ बना के देखिए, बहुत ही बढ़िया लगी। एक बार बनाइएगा तो हमेशा खाइएगा। बस यही है कि थोड़ा पेट का भी ख्याल रखिएगा, क्योंकि लॉकडाउन में बाहर भी निकलना मुश्किल है। हालांकि भारत में लोग डरते नहीं हैं, यहाँ के लोग बहुत ही स्ट्रांग हैं।
इसीलिए तो भारत को महान कहा गया है। ये देखिए, ये कांटा वाला चम्मच नहीं होता है जौन आवेला चाउमीन उमीन खाए खातिर, उहे चाउमीन वाला खाए वाला कांटा वाला चम्मच से एमे छेद कर देवे के बा ताकि पूरा बढ़िया से पापड़ तैयार हो जाए। पापड़ तैयार करने के लिए कुछ इस तरह हम लोग एक बार इकट्ठा कर लेंगे। इकट्ठा करने के बाद कुछ हमने स्नैक्स के लिए नमकीन भी बनाएंगे ताकि ऊपर से सर्व करने में और कुरकुरा रहे तो बहुत ही अच्छा लगे। कुरकुरे से याद आया, कुरकुरे भी आप डाल सकते हैं, बट दोस्तों ये कोरोना का लॉकडाउन है, इसमें बाहर जाना बहुत ही मुश्किल है, इसीलिए हम लोग घरेलू ये सब चीज़ बनाने का कोशिश करेंगे और इसलिए मेरे चैनल का भी नाम है Gharelu Anilgyan. देख सकते हैं फॉर्क से ऐसे करना है ताकि ये फूले नहीं, ये फूलेगा तो फिर ये पापड़ी नहीं हो पाएगा, इसीलिए इसको फूलने नहीं देना है। कुछ इस तरह का गोल गोल बनाना है। आप वीडियो को देखकर आसानी से अपने घर पे बना सकते हैं। इतना बढ़िया चाट बनी कि खाते रह जी लोग। यही चलते एक बार ज़रूर ट्राई करी, बहुत बढ़िया लगे। तब तक मेरा वहाँ वो जो हम आलू चढ़ाए थे वो भी, उसको भी पाँच से छः सीटी लगाना है, तो वो अभी लग रहा है, वो भी सींच रहा है। मटर और आलू, मटर सॉरी वो चना और आलू जो हमने कुकर में चढ़ाया था। और तब तक हम पापड़ बना लेंगे। और आपको अगर गोल गोल पापड़ नहीं बनाने आते हैं तो आप ग्लास का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ग्लास से कुछ इस तरह का, जैसे हम लोग गुजिया बनाते हैं ना, वैसे ही ये बना सकते हैं। बहुत ही अच्छा है, बना कर देखिए, एकदम गोल बन जाएगा पापड़। मेरा तो पहले भारत का नक्शा बन जाता था, लेकिन कोई बात नहीं, practice makes man perfect. Practice करते रहें, चाट एक दिन बहुत ही अच्छा आप बना लेंगे। आप देख सकते हैं मेरा बॉयल हो चुका है और काफ़ी अच्छे खुशबू आ रहे हैं। ये देखिए, चेक कर भी हम करेंगे ताकि ये बॉयल अच्छे से हुआ है कि नहीं।
और ये बच्चे, बूढ़े, जवान, औरत सब कोई खा सकता है, ऐसा कुछ नहीं है। ये पूरे प्योर हाइजेनिक है, घर पे बना हुआ है। तो आप चम्मच से चेक करेंगे, बहुत ही गर्म है, स्टीम्ड है, इसीलिए ये देखिए वो गिर गया। क्या करेंगे, दूसरा वो चेक कर लेंगे ताकि वो सींझा है या नहीं। ये देखिए बहुत ही अच्छा है। ये दोस्तों पाँच से छः सीटी लगाएंगे तो आसानी से ये सींग जाएगा। आलू हम लोग इसलिए डालें ताकि ये थोड़ा ग्रेवी टाइप का हो जाए। अगर आपको थोड़ा पतला ही रखना है तो उसके लिए आप गर्म पानी करके इसमें मिला सकते हैं। देख सकते हैं किस तरह से आलू टूट जा रहे हैं, बहुत ही अच्छा लगेगा। आलू ज़रूर डाल के बनाएंगे, अच्छा लगता है। देखिए, और पूरा चला के इसको अच्छा से मिक्स कर दें। जी हाँ दोस्तों, अगर प्याज की बात नहीं हो तो फिर सारा मज़ा किरकिरा हो जाता है, इसीलिए प्याज तो बहुत ज़रूरी है। प्याज हम लोग कटिंग करके इस तरह से, ये आप नाइफ सिंपली कट कर सकते हैं, कट करके रख लेंगे ताकि ऊपर से जब हम लोग चाट प्लेट में निकालेंगे तो उस टाइम ये सर्व करने में बहुत ही अच्छा रहेगा। हम देख सकते हैं, ये देखिए इसमें हमने प्याज रखा है, उसके बाद आपको जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, ये देखिए नमकीन है, ये पापड़ है जो हमने छाना है, बहुत ही कुरकुरा एकदम क्रिस्पी है, आप देख सकते हैं एकदम टूट जा रहे हैं आसानी से। और ये देखिए फूला हुआ नहीं होना चाहिए दोस्तों। सबसे पहले प्याज है, उसके बाद जीरा पाउडर है, सादा नमक, चाट मसाला, मिर्ची पाउडर, फिर से काला नमक, ये सारे इंग्रेडिएंट्स आपको यूज़ करने हैं। और ये देखिए सेव, सेव भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें सर्व करने के लिए। आप चाहे तो नहीं भी कर सकते हैं अगर नहीं है तो। उसमें हम नमकीन ये जो बनाए थे वो भी इस्तेमाल कर। सबसे पहले चाट बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, पापड़ी चाट बनाने के लिए ये पापड़ी तोड़ देंगे प्लेट में, छोटे-छोटे टुकड़े कर देंगे। ऊपर से छोले जो है आलू वाले वो ऊपर से रखेंगे, सर्व करेंगे। उसके बाद ये जो प्लेट में मसाले दिख रहे हैं, ये जीरा पाउडर हुआ, आपको काला नमक, मिर्ची पाउडर, फिर से सादा नमक, ये सब चीज़ डालेंगे। उसके बाद आप ये सेव देख सकते हैं, सेव से भी अच्छा लगता है। या आप जो नमकीन हमने बनाया था वो भी डाल सकते हैं, अच्छा लगेगा। उसके बाद ऊपर से प्याज डालेंगे। अगर आपको मन है तो इमली का रस जो बनाए हैं वो भी, और दही मन है तो आप, बहुत लोग दही नहीं खाते हैं तो नहीं भी डाल सकते हैं। इमली की जगह आप जलजीरा पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जलजीरा आसानी से अवेलेबल है, उसका पाउडर जैसे चाट मसाला का आता है वैसे ही जलजीरा का भी आता है। आप उसका भी इस्तेमाल करके हाइजेनिक बना सकते हैं चाट को, बहुत ही अच्छा है। और कुछ इस तरह आप खा के इस्तेमाल कर सकते हैं। आशा करता हूँ मेरा वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें और बेल आइकन के प्रेस करके हमार अगला वीडियो के ज़रूर देखें। धन्यवाद।